जो यह कथा पढ़ा हित लाए। प्रापत पक्त सर्ब लोग गुसाई है हाँ कहन दे उन्हों प्रगती प्रापत हो जान दी है सर्ब लोग गुसाई दी उदी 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 अपर किरपा हुं दी है उदी हिर्दे वे चवाए गरू कर मंतर दा नाम चल पहिंदा है उन्हों प्रेमा पक्ती प्रापत हो जान्दी है चार मुक्त चार फ्रापत हो जान्दी आने ते चार फ्रापत मन्ने गए ले दुनिया उपर गुरु खाल साजी जनमा सोना होवे इस्त्री सोनी होवे मंदिया कामना मा पूरिया होना अते गुरु खल साजी चंगी संतान वे, एवी चार फ़ल मनने ने, तारम अर्थ काम को क् although on गरंथा वेच चार फ़ल उन्दे ने, कैंदे वने, चार फ़ल प्रापत उन्दे ने, ते चार मुझतियां प्रापत उन्दे ने, лहे सूख सब जन को सवारत, हां केंदे पी ओ सुख लेंदा है ते सारे जनादे सुआर्थ ओदे तो पूरे हुंदे ने लोड तो सारे आंदिया जिडियां लोडाने सुआर्थ ने ओधे तो पूरियां ओ धियाने जड़ा सर्बलोदी कथा सुनदा है सर्बलोदी कथा नू पढ़दा है सर्बलोदी कथा नू त्यान नाल विचारदा है पुरिंद्री मुगत पगत के प्राप्त करने पुगती है क्यूंकि के प्रमेश्चρι शक्ति हैं भुरू ख्लसभ प्लसभु भुगती दाती है तो प्रमेश्चर है भुगती दाता है जिड़ा मायानों स्मर्दा है लोकल भुगती पूजा करदा है उन्हों पदाऊवत मिल जांदे। नहीं मिलती बानी चे लिखे हैं ना अंत समय जो लश्मी सिम्रे ऐसी चिंता मैं जो मरे सर पे जोन वालवा ले उतर है जिड़ा माया माया करदा माया नो इसिम्रदा मर जानदा है संसार विच माया दे बड़ी मिल दी है पर अंतनों मुगती नी मिल जिड़ा अकाल पुरुक नो जापदा है उन मुगती मिल दी है उन संसार विच पदार्थां दी भी लोड है मुगती दी भी लोड है ये गरंथ विच दो परसंग है दोरा माया नो इस माया दा पती दोना दा ये अस्तोत्र आद वेच जोंदा है इसले ही संसार्थियां लोडा मी पूरियां पुगती पदार्थ भी पूरे ते मुगती भी प्रापत हुंदी है दोना नो ये प्रापत करवाऊन वाला गरंथ है सो केंदे ये जिड़ने मुगती दे पुगती प्रापत करनी है वो दी प्रापती करनी ओ सर्भलो ग्रंथ नू पढ़ना करे विचारना करे श्री मंगला चर्ण पैहरनी हाँ श्री सर्भलो प्राण जिड़ पैहरनी दर नू खत्म करने वाला है इनू विचारे इनू पढ़े मन्चित ला करके विद्यार्थी विद्याहित सेवे हां जिडे वधियारती नूँ विद्याना ना हुदी होवे, वधिया वास्ते ए गरंथनू सेमन करे, वधियारती विद्या वास्ते सेमन करना, द्रामा नाल बिंदी होवे ते बहु वचिन बंदाए, इसलिए बिंदी जिरूर बलवनी है, वधियारती है, वधिया प्रापत ह बढ़ थे जिन्नों कोई जितना सके संसारते विच बवति आ के चर्चा करने हरा ना सकने जितना सकने अखीमें अजित पंड़त ओ बन देने सो कब उत्तम कभी हुवें हुन्देने जेड़े एक रंथ नू पढ़ देने बदियार थी हुवें हाहे नू दलाम भोडा तेवावे नू दलामात नाल भिंदे ओ उत्तम कभी हुन्देने अखे में अजित पंडत ओ अखवाँ देहान जेड़े विद्यादी पावना लेके वद्यार थी ए गरांथनू पड़ देहान अम्माले पाद क्राम जटा छंदन गद कहे जेड़ा ए गरांथनू बद्यार थी पड़ता ओ अप पंडत पड़तें बन जानता है क्योंकि एदेवेची पाद क्राम बड़े के क्राम उनसार पाद जटा मैंने जटती क्राम उनसार पाद जटती किती है गुरु खालसाजी जे पपेदों आया ते पपेदों ये शेकानों प्रास्तु रहा जानता है कि ते वृतियनों प्रास्तु रहा जानता है गुरु खालसाजी हर एक परसांग, हर एक लफज, हर एक पदा, बड़ा क्राम उनसार जाट मैंने जड़िया है, बड़ी सोनी बंतर एक ग्रंथ दी है, ते छंदन शांद गाद मैंने कवता, कवता दे बड़े शांद अनुखे, कहे कहे आन इस ग्रंथ दे वेचे, जे साथ ग्रंथ के पाद को चाहे, जे जड़ा साथ के ये सैंकडे ग्रंथां दे पाद सिखने चाहे न, ओ ये ग्रंथ पड़ लवे, कोकि सैंकडे ग्रंथां वेच जेडे अउखे अउखे पाद होंदे न, कटन कटन मिंगे मिंगे लफज होंदे न, ओ सारे लफज के ग्रं एक देश दी बोलिनी इन्हीं बापा संथाश्व जी कहने लिए प्रविंजा बोलीगां तो बवदीर को बोलं गरंत वीच गुरू खाल्चा जी देश देश जी इते विच बोलिगा ने जाम इस गरंत वेच गई कह धे जिए तरदानी होरता है योर किड़ा ले जलो एंदीर बोलिगां केड़ा भार सीधा ग्याता है केड़ा पश्तो जानदा है एमें कलगी तार्दी हस्तीनु निक्यां गार दे पहे ओ ए मारे सच्चे पाच्छा ने गरंथ लिगयां केंदे देश्यां प्रदेश्यां दियां बोलिगां एदेवेटी लिखे दिगाने हुआ साफदान प्राण अर्थ गरंदेश्यां प्रान के ये प्राणा तारी जीव साफदान हो के पड़े एमें नी पिए गरंथ पड़या जाओ अखा मीट के पज्यां जाना पताई नहीं लगना पहली तेगालपी केड़ी बोलिदा केड़ा अक्रद की अर्थ है केंदे ति माश्टर चंगे विद्या गुर्देव विद्या गुरु विद्या दाते उस्ताद दे कोल बैट करके एक ग्रंत नो पड़े अर्थ ग्रमें मैंने सुमू अर्थ एदे वेच लिखे हाना कई एक शब्दे कई की अर्थ एक ग्रंत वेच आँदे हैं प्रयाएवाची शब्द वी एक ग्रंत वेच ने आते एक शब्दे अनेक अर्थ एदे वेच वर्नन कीते ने ता आई थे बहुते पले खाखा जान दे हना निरंजनी कातर सुने सूर्ता भटते कातर डृपोग जीरा सुनूगा ना जितों सुनूगा फी पीरे जी आदी माओट सामने किलोती है ते सरबलो मापी मांगा हुए हो तक मतुमामा मेरा कुझ्स पहें और यहें सूर्मत आपद जावेगी हो दो हैने ऊ सूर्मथ तो हो जावेगा तो नावना वेखलो हरतागे एक पाद किरेपन थे कंजूवस दो बादने दो ना पदांदा एक अर्थ सूम मान करके रासूम है ना ओजे सुनें तन करके मान करके कई तन करके सूम हुं दे ना पी जेब पैसे आगे है लिए खर्च देए ते कन्यादा मान सूम उन्दाए भी ये वेज़ते है जाहरान ओट ने खर्चन नू जीनी करता मेरे वर्गया दा ओ कैंदे दान करन लई हस्त हाथ काटन के गाँ आलो जी मैं तो अनु देना है पैसे एन्ने पैसे मैं दान दे देते आइन्ने पैसे मैं खाल से नु जड़ा देip सूम जड़ा ओ दानी बन जावेगा सूर सुने सूरत तन बाटाए ये सूरमा है कथा नू सुने ओधे मानविची सूरत मैंने सूर्म गती होर बाद जावेगी उ होर सूर्म ताई दे साय तो जावेगा जीता सक्तर समर दुर गाटा दुर मैंने करड़ा दुर गाटा मैंने करड़ा दुर गाटा मैंने बहुता करड़ा किते समर जुद दा मदान प्या होवे ना पाप बहुता करड़ा जुद दा मदान सूर में दे समने आजवे ओ डरेगा नहीं ओ वेरी नु जित लवेगा जु गाना एक अतानों ओंप तनी ओजावेगा उजातान कदे खेद्मनी ओवेगा तान दे नालपंडारे एकंगाल सुन लवेगा महाराज कलकी तार्जी कहें देब बंधी कहती यह कहती वास्ते पो यह गुरौबानी सुनके अर्दास खरीगा जहां कहती हैं आप सुन लवेगा जाटे जेला जो बंदने ओसर बलो दी बानी पड़या करने सर बलो दी बानी भी चारने कहने तिस बंद शुडावे ओदी बंद खलासी हो जावेगी शुडावे शुड जावेगा गुरु खालसा जी मर्यादा होनी चाहिए दिये कई बार आपा मर्यादा चाड़ दिने जी में बापा तारा सिंग जी खुरूर सह वाले उन्हा मां पुर्खां कोल किसे ने आके अर्ज की थी ते साथे बंदे नू कैद होगी है आप किर्पा करो असाने के सुप्रीम कोट ला देता है उसी बंद खलासी हो जावे ते मां पुर्खां लगे पी संपट पाढ़ कराओ संपट पाढ़ कराया फाहे काटे मिटे गवन फदे पहीमन जीद गुरु खालसा जी ए संपट लगाया गया पाढ़ होया पर गुरु खालसा जी बंद खलासी होंदा कोई चारा ना होया त्रीक गांप लगे लगदा सी पी कैद हो जावेगी उमर कैद इन्फंसी लग जाएगी बाबा जी कोल आए बापा जी कहाँ लगे पी गल्ती दमात रहतो हो सगदी है जान ते पाढ़ होई ते जान अबर वाले होई एक पाढ़ होर कराओ उन संपट दे खर्क्या खासा लगदाई करवाले आनला खर्क्या गुरु खालसा जी के चैरी क्वी लगा सी ओ वेखन तांड भाबा जी ने होर पाढ़ नस देता बापाजी कें जे खर्क्या ओनाओ होई ये मैं फेसे इन सब्सक्रमा गुरु खालसा जी चोटके आया ना उन्हें भिप्पोग दे भैके नामें पाच्छा दे सिलोग सर्वन कीते एपर संख दूर साइब दे सिखां तो सुनीदा है सो कैंदे आगज़ा बंधी एंआ हो सउनलवें तेस बंद शिडावें तेस दी बंद खलासी होवेगी बंद खलासी तो शिडावे खुट जावेगा उन्नों एक रंत शिडादेवेगा अन बुद सुन बुद बुद बालबाटा है हैं देपी जेदी अनबोदक कई गुरु खाल्चाजी संसार्द उपरे आगे कोई हादिसा हो जान्दा होना नालते उनना दमाग काम करनों अड़ जान्दा है हो जा सेर वेचे कोई एक्सिजेंट दवारा जहां कोई सट लाग जानी किसे कारण इस सेर काम करनों अड़ जान्दा है कई कर्मरों की होंदे ने वह बचपन तो ही उनना दी बुद्धी नहीं होंदी ठीक और अनबुद्धी वाले होंदे ने उनना दी बुद्धी काम नहीं करती तो केंदे ने जे कोई अनबुद्धी वाला बंदा एक रंथ नों सुने बुद्ध बालबाद हो दा बुद्धी दा बालबाद जावेगा वो ठीक हो जावेगा उटू संसार वेचे विचरना ग्रंतां दी सोची संसार दी सोची सारी आजावेगी इने कृपा हो देते हो जावेगी है कैद दिन दिन जाजी साथे बच्चे नी पढ़ दे उनानो ते विध्यानी आउधी सरबलो दी बाणी पढ़िया गर्व महाराज बुद्धी दा बलवदा दे इस सज्चे पाच्चा जी वरदान लिख देने बांज सुने संतत तेस बाठे कैई बांज आउरकां दियाने ओ सुनलें ते ओनान दे कार संतान दा सुखवाद जान्दा है क्रित अंज ले अंदुल पिंग गुंग जो सुनें हाँ जेडा अंदुल अंदा ते पिंग पिंगला ते गौंग गुंगा जेडा एस गरांत नो सुनें गुरु खाल साजी बैठके एजी कताई दा पाठ शर्दा पावना नार सुनें दूद लामाने देखै तुरे बोले ताठ छिनें ओ देखै देखन लग पैंदा है अखा दुआदा ते पिंग पिंगला तुरन लग दा है पहाड चाड जानता है ते गुंगे बोल पेंदेने ताठ छिन जल्दी जेडा कुई शर्दा नाल सुन दा पावना नाल माराज कल की तारजी केंदे बुखदी गाल्ली है जड़ा एक गरंत है सार्यां कामना वानु पूर्यां करन वाला है सार्यां ये पामना पूर्यां हो जान दियाने देन वाला है सार्यां कामना वानु एक गरंत मान पांचत फाल मिला तुरंता तुरती मिल जानदा है जड़ा येस तुरंतनों विचारता सुनदा है रूमावली अस्व मेद गाज मेद दात बिदवत बिदी बात गुरु खाल साजी दात दान करते साना अस्व मेद गाज मेद किते विच्छना में दात बिदवत बिदी पूर्वक जड़े दान करते साना बिदी पूर्वक अस्व मेद गाज मेद जग करते सी पहले दुकावेच लोक होई प्रापत पठत अर श्रण्वत श्रवनत मैंने सुन दे नाले जड़ाए एक रंतनों सुनदाए पठद पढदाए उन फाल प्रापत हो जानदाए अस्वमेद गजमेद करनदा दातदान आद करनदा इड़ा फाल है न और बंदेनों प्रापत हो जानदाए मान बजगाएक पाप पर हरे इन त्रीके दे पाप उन्देने कुछ मन करके, कुछ बचना करके, कुछ दे करके, तिन्नों ही पाप खत्म हो जानते हैं, पापां दा बुरा भल प्रवाब खत्म हो जानता है, जिड़ा विदी बात एक रंतम पढ़ता सुनता है, सनीह सहत स्रिनवे याररे, हां सनीह सहत प्यार दी सहत, स्रवने इती स्रवने पाठे, स्रवने सुन दा, या मैनी जानती ररे मैनी पढ़ता, या सुनी जा पढ़ती, प्यार सहत, दुना नूई फल प्रवत उभीगा, बुरी पापां दा प्रवाब खत्म हो जावीगा, स्रव पाट की एसतरा है कि गुरू खाल साजी मन करके तजन करके एंप आप आप ढदे मन करके किसी दा बुरा लोचिना तजन करके बुरा कर देना जिबान अहला कि किसी दा कम गाड़ देना इतन तरह पाप प्रबाव खत्म उजाने जे कि अनियाने वेच अपाप उजाने रोगी दे रोग ना सुझाने सारी रोग खत्म उजाने ने जड़ा एस ग्रंत नू पढ़ता सुन्दा है और या रोग परकत सुर्तों का परकत करवेच बरकत पहर जानती है सुर्तों का मैंने सुर्तों का उनों जो सुर्तियां दा ग्यान है वो जानता है सुर्त अक अक यह दो शब्दान मेलके चाल उनसार बाना थे सी सुर्तका ते चाल दे लिया आजनाल तोगा लिख देता है ते अग मैंने उन्दा जानू शुरुतियां तो बेतानियां शुरुतियां दे ग्यान तो ओ जानू हो जानू हो जान दा है आजू अमर लमी हो जान दी है जिड़ा इनु पढ़दा है, सुनदा है, जो गुर्म की टंगतरी के नाल इतियास लिखिया है जा गुर्म का वास्ते जो इतियास लिखिया है, जा गुर्म की लिपी विच जिड़ा इतियास लिखिया है इन्हों जिड़ा पढ़दा सुनदा है उन्हों ए भल प्रापत हुन्देने अमोग रूपी ग्यान नहें ग्यान हेत जो सुने जग्यासी हाँ जिड़ा जग्यासु सुनेना ग्यान वास्ते भी मिन्हों ब्रह्म ग्यान हो जावे हेद मैने वास्ते उन ब्रहम ग्यान हो जानदा है ऐसी ओदे उपर किरपा हुंदी है प्रापत हुए ग्यान अबनासी हाँ उन ग्यान पी अबनासी वाई गुरू अकाल पर उखदा ब्रहम ग्यान प्रापत हो जानदा है दिड़ा ब्रह्म ग्यान दे वास्ते ग्रंथ दी कमाई करदा एदा पठन पठन करदा है पात ग्यान उपजा बुद निर्मल पात ग्यान ओधी बुदी वेच पैदा हो जान्दा है अते ओधी बुदी निर्मल हो जान्दी है गरे प्रगास बिबेक हात पसमल असमल पाप उदे हाथ खत्म हो जानते हैं अधे बबेक घ्यानता परगास एक रंध उदी बुद्ध वेच करा कर दिन्दा है अमोग बरने आपके पाप पूर्भलो पापा दोत्रां में पाप उदे ने गुरु खाल साही जी कौज पाप आ जन्म दे कौज पाप पिछले जन्म दे मारा सहीब जी कहन दे ऐस जोग दे पाप ते पिछले जोग दे पाप ओ ख़तम हो जान दे ने जड़ा को ये इस गरंद दी बिरी पूरवक पाठ पठन दी मर्यादा नू करदा है